आई आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक लेकर में मनोविकार सेख्षरोग सम्मोहन तथा व्यसनमुक्जी तग्यों महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं काफी लोगों के साथ में मैंने प्रैक्टिस में देखा हूगा है कि बहुत सर दो को जो मानसिक बीमारिय और शैरिक बीमारिय उती हैं तो वो लोगों में चार ऐसी मेजर भवना एं या विचार दिमाग में रहते हैं जिसके वज़ेसे उनको तकलिब होते रहती हैं और यह चार जो भावना या विचार जो है वो है sadness, मतलब निराशा या दुख फिर self-criticism, मतलब वो खुद की आलोचना करते है तीसरा, वो लोग खुद को guilt महसूस करते है अपरादीपन की भावना, अपराद बोध यह होते रहता है और चवथा उनको unknown fear रहता है, डर रहता है तो यह चार चीजे है, मतलब चार बाते जो है यह बहुत दिमाग में परिशानियां पैदा करती है मैंने बोला कि एक तो भय, अपराद बोध, मतलब self-guilt गिल्ट लगना, आलोचना करना, self-criticism और sadness क्या होता है, यह यही भावना जिमाग में रही तो हम क्या करते हैं, कि हम वातावरेंड में लोगों को दोश देते घुनते रहते हैं और जब वातावरेंड में लोगों को दोश देते हैं इसका मतलब क्या होता है, कि इसका मतलब मैं जिम्मेदारी लेता नहीं हो और जम्मेलारी लेता नहीं हो, लोगों को दोस्ट देते जाएंगे, तो फिर मेरे जीवन में कुछ मुझे यश्क या सफलता मिली कि नहीं, क्योंकि लोगों को दोस्ट देने से कुछ होंगा नहीं, क्या होता है कि लोगों को दोस्ट देते इसका मतलब लोग काम नहीं कर रह तो फिर मेरे दिमाग में विचार क्या होता है यह जो चार भावना है मैंने बता है कि सैडनेस, खुद का क्रिटिसिसम मतलब खुद की आलोचना करना, गिल फिलिंग और चौधा जो है भै इससे होता क्या है कि मेरे दिमाग में ऐसे विचार चालू रहते हैं कि लोग मुझे सपोर्ट नहीं करते, लोग बिल्कुल ही कौपरेटिव नहीं है लोग मेरा इस्तेमाल कर लेते, लोग मुझे पायदान के तरफ वापर लेते हैं लोग मेरे तरफ हर दम नाराज़गी से देखते रहते, कोई मुझे काम में आता नहीं है इस तरह के जो विचार है, वो विचार ऐसे लोग मेरे आजवाज़ों में पैदा करते हैं, मुझे यह कहना है कि बाहर कुछ भी नहीं है, इस तरह के लोग इनि आपके पास में आ रहे हैं, कि लोग आपका इस्तिमाल कर रहे हैं, लोग आपका वापर करके ले रहे हैं, लोग आपके विचारों ने उन्हें आकरशित किया यदि वो दिमाग में विचार आपके नहीं रहते थे तो वो लोग आकरशित होते नहीं थे आपके आजुबाजु में आते नहीं थे तो यह समझ के चलो कि आपके आजुबाजु के जो लोग है जिनको आप ब्लेम कर रहे और जि तो आपका वापर कर लेते हैं, फाइदा देते हैं, नुकसान करते हैं, वो लोग और कहीं चले जाते थे, और वो और लोगों के पास में एट्रैक होते थे, वो आपके पास में एट्रैक होते हैं, आकरशित होते हैं, क्योंकि आपके दिमाग में वैसे विचार है, तो हमको य क्या मैं खुदको एकती वेक्तीम हैंसुस करता हूं कि थीक नहीं हूं अच्छा नहीं हूं और मेरे में अप्रादी बन के माण है क्या मेरे दिमाग में सुल फेला माइंडर पार季द करना उसको दिमाग में रखना कि यह ऐसा चल रहा है मेरे दिमाग में उसको बाजू में रखना और सामने जब आप काम करना चालू करोगे तब आपको रिसल्ट आजाएगे तो यह दिमाग के विचारों को दिमाग में रखते हुए और उसके ओपर विश्वास करते हुए काम करना यहां तक है और ये करेंगे तो सबलता नहीं पिलेगी क्योंकि उस तरह कि लोग आपके आजू-बाजू में फिर आएंगे नहीं आपके आजु-बाजू में ऐसे आएंगे कि जो झाल झाल झाल